The area of four walls of a room is 120 meter square. If the length of the room is twice its breadth, breadth and the height is 4 meter, find the area of the floor. Okay, ठीक है, क्वेश्चन बोल रहा है आपका जो आपके रूम के, जो रूम है, रूम के चार दीवारों का, जो चार रूम जो होता है चार दीवारों से ही मिलके बनता है, तो उस चारों दीवारों की जो एरिया, चारों दीवारों के जो एरिया है आपका कितना है, 120 मीटर स्क्वायर है। और जो, जो आपके रूम का जो लेंथ है, रूम का जो लेंथ है उसके ब्रेथ के, रूम के ब्रेथ के ट्वाइस है, मतलब दुगुना है। मतलब जो रूम का जो लेंथ है वह ब्रेथ से, चौड़ाई से दुगुना है और उसका हाइट जो 4 मीटर। तो पूछ रहा है क्वेश्चन में एरिया ऑफ द फ्लोर, मतलब एरिया ऑफ फ्लोर मतलब नहीं समझते, मतलब जो चार एरिया, जो चार, जो आपके, जो लंब, जो आपके मतलब जो लेंथ इंटू ब्रेथ से जो घिरा हुआ होता है, मतलब आपके घर का जो नीचे का फ्लोर का एरिया, फ्लोर होता है उसकी एरिया बताना है, ठीक है। मीन्स कहने का मतलब है, देखिए कि मान लीजिए कि आपका जो है यह लंबा, यह आपका लंबाई हो गया और यह आपका चौड़ाई हो गया, ठीक है। तो मतलब जो आपका यह पोर्शन हुआ, यह पोर्शन हुआ, इसी पोर्शन की एरिया निकालना है, इसी पोर्शन की एरिया निकालना है, ठीक है। तो देखो area of the four wall कितना दिया है, area of the four wall, area of the four walls कितना दिया आपका 120 मीटर स्क्वायर दिया, ठीक है। और आपका जो हाइट जो दिया है कितना दिया है, हाइट जो है इसको आप एस से रिप्रेजेंट कर लो, हाइट कितना दिया आपका 4 मीटर हाइट दिया है, ठीक है। और मान लो सपोज लेट, अगर देखो यहाँ पर कह रहा है कि रूम का जो लेंथ है तो रूम के ब्रेथ के दुगुना है क्या, लेंथ, लेंथ जो है ब्रेथ के, ब्रेथ से दुगुना है। मतलब अगर जो होता है लेट, अगर लेट लेंथ जो होता है, अगर, अगर मुझे यहाँ पर सबसे पहले लिख दो कि अगर लेंथ जो है, इसको हटा दो, कैंसिल कर दो, लेट जो होता है आपका ब्रेथ जो है, ब्रेथ बी, इसको बी से, ब्रेथ बी अगर आपका एक्स है तो आपका जो लेंथ हुआ लेंथ कितना हुआ आपका टू एक्स, लेंथ जो क्या हुआ टू एक्स हुआ, ठीक है। तो आप area of the four wall का फॉर्मूला लिखो, एरिया फोर ऑफ फ्लोर कितना हुआ, area of the four, four wall, area of the four wall, जो आपका area of the four wall formula होता है two into L plus B into height होता है, होता है ना। और area of the four wall हमको दिया कितना 120 मीटर स्क्वायर दिया, तो 120 metre square equal to two into L plus B into जो है हाइट, ठीक है। तो 120 इक्वल टू आपका टू इंटू एल कितना दिया हुआ है, एल दिया आपका, आपका L two x plus breadth x और हाइट कितना फोर दिया है, ठीक है। जब आप क्या करोगे, जब जो है और जो तो आपका टू से इसे कट करोगे कितना में कट जाएगा, तो मतलब टू से वन ट्वेंटी भागा यहाँ टू कर दोगे तो कितना आएगा two x plus x into four, तो कितना, तो आपका हो गया सिक्सटी हो गया, ठीक है। तो सिक्सटी फिर इधर फोर मल्टीप्लाई में है तो सिक्स को यहाँ ला दोगे तो कितना टू एक्स प्लस एक्स कितना हुआ थ्री एक्स, ठीक है। तो फोर से काटोगे कितना होगा पंद्रह से पंद्रह चौका साठ, पंद्रह हो गया। देन आपका पंद्रह इक्वल टू थ्री एक्स हुआ, ठीक है। पंद्रह इक्वल टू थ्री एक्स हुआ तो थ्री से पंद्रह देखो यहाँ पर पंद्रह भागा थ्री इक्वल टू एक्स हुआ, मतलब अगर आप थ्री में पंद्रह से भाग दोगे कितना में कट जाएगा फाइव बार में, फाइव बार में पांच बार में थ्री से पंद्रह कट जाएगा, तो आपका एक्स इक्वल टू कितना बचा, एक्स बराबर आपका कितना हुआ पांच हुआ, एक्स बराबर पांच हुआ आपका, ठीक है। अब देखो आपने माना था लेंथ को कितना माने थे, लेंथ को कितना माने थे, लेंथ को, लेंथ को आपने माना था टू एक्स तो और ब्रेथ को कितना माना था, ब्रेथ को एक्स माने थे, ठीक है। तो एक्स का वैल्यू पांच हुआ तो टू इंटू फाइव मतलब टेन आपका लेंथ हुआ और ब्रेथ कितना हुआ एक्स हुआ, मतलब एक्स के वैल्यू कितना माना था पांच, तो फाइव मीटर, ठीक है। अब मुझे कह रहा है कि बताओ कि जो आपने लेंथ निकाल लिया, ब्रेथ निकाल लिया, अब area of the floor, floor तो area of the floor, area of the floor क्या होता है एल इंटू बी। कैसे देखिए, तो आपको मान लो कि यहाँ अब अच्छा समझ में आता होगा कि पहले स्क्वायर जैसा लग रहा था, लेकिन अब देखो रेक्टेंगल, यह आपका मान लो क्या है, यह आपका लेंथ है, ठीक है, यह लेंथ है और यह आपका ब्रेथ है, यह लेंथ है और ब्रेथ है। तो आपका रेक्टेंगल का शेप का क्या है, आपका जो है जो आपका फ्लोर है, तो फ्लोर मुझे इस, इसका एरिया निकालना, इसी फ्लोर का एरिया निकालना। यहाँ आपका दीवार है, एक दीवार यहाँ पर, एक दीवार यहाँ पर, एक दीवार यहाँ पे, जो इसके अंदर जो एरिया है इस एरिया को मुझे कैलकुलेट, इस एरिया का क्या होता है, जो आपका रेक्टेंगल का लेंथ इनटू ब्रेथ होता है, ठीक है। जब आप लेंथ इनटू ब्रेथ करोगे, लेंथ इनटू ब्रेथ करोगे तो आपका कितना आएगा, तो आपका लेंथ इनटू ब्रेथ, तो लेंथ कितना है आपका, लेंथ जो आपका टेन मीटर, ब्रेथ कितना है फाइव मीटर, ठीक है। जब सॉल्व करोगे आपका fifty metre square. Okay, please अगर आपको वीडियो अच्छा लगे कृपया लाइक एंड सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। Okay, thank you.